जय श्री राम। तो क्या हाल चाल है आप सभी का, आपका फिर एक बार स्वागत है Filmy Dose में। और इस वीडियो में मैं आप सभी से बात करने वाला हूँ jagapathi babu की फिल्म जिसका नाम है रुद्रंगी, और इस फिल्म के हिंदी डब्ड वर्जन के बारे में मैं आप सभी से बात करूंगा। तो अगर अभी तक आप सभी ने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप सभी तक लेटेस्ट और अपकमिंग updates पहुंचती रहे। साथ ही में मेरे Instagram और Twitter हैंडल को भी फॉलो कर लीजिएगा। तो इसी के साथ शुरू करते हैं हमारे आज का वीडियो। रुद्रंगी फिल्म रिलीज हुई 2023 में। इस फिल्म को तेलुगु लैंग्वेज में रिलीज करवाया गया था। इस फिल्म में हम सभी को एपिक एक्शन ड्रामा देखने के लिए मिलेगा। फिल्म को लिखा और डायरेक्ट किया था अजय सम्राट ने और इस फिल्म को प्रोड्यूस किया था रसमयी बालाकृष्णन ने। इस फिल्म में हम सभी को नजर आए थे jagapathi babu, ममता मोहनदास, आशीष गांधी और भी काफी सारे एक्टर्स हम सभी को इस फिल्म में देखने के लिए मिले। तो चलिए बात करते हैं इस फिल्म के हिंदी डब्ड वर्जन के बारे में। तो जो इस फिल्म का हिंदी डब्ड वर्जन है उसकी हिंदी डबिंग कंप्लीट हो चुकी है। हिंदी डबिंग को कंप्लीट करवाया जी एंटरटेनमेंट एंटरप्राइजेज ने। तो इसका मतलब ये फिल्म हम सभी को जल्द से जल्द zee cinema पर देखने के लिए मिल जाएगी, या फिर इस फिल्म को डायरेक्टली जी फाइव पर भी लाया जा सकता है, क्योंकि zee cinema का देखो यार कुछ पता नहीं चलता। मतलब जो ये जी बैनर है ये लोग कभी तो डायरेक्टली ओटीटी पर भी रिलीज कर देते हैं और या फिर इन लोगों का मूड होता है तो ये टीवी पर भी प्रीमियर कर देते हैं। ये सब आप सभी को पहले से ही पता होगा। और अगर आप सभी को ये फिल्म ओरिजिनल लैंग्वेज में देखनी है तो आप सभी लोग ये फिल्म देख सकते हो अमेजॉन प्राइम वीडियो पर और आहा पर। चलिए बात कर लेते हैं अल्लू शिरीष की एक और फिल्म के बारे में जिसका नाम है श्री राष्ट्र शुभमास्तु। और इस फिल्म का जो हिंदी डब्ड वर्जन है उसकी डबिंग को कंप्लीट करवाया गोल्ड माइंस ने। इस फिल्म का जो हिंदी टाइटल है उसे रखवाया गया jabardast aashiq 3। लगता है गोल्ड माइंस सब बैक टू बैक अपनी फिल्मों की डबिंग करवा रहा है, लेकिन वो कब टेलीकास्ट करेगा ये तो खैर हमें भी नहीं पता है। आप भी जानते हैं कि उन्होंने कितने सालों से कितनी सारी पेंडिंग फिल्में रखी हैं। होप सो कि आप सभी को मेरे आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी ओपिनियंस भी जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.